पसंद लिया है कि सीद करना है कि दो सकेंदे ब्रीत है मतलब एक इहीं केंदर से दो ब्रीत क्या किया गया है इवन उसी टू की दिया गया है तो कारा कि अगर एक इहीं केंदर से दो ब्रीत क्या किया इचाह गया हो सीत करें बड़े बृत की जीवा जो है फोटे बृत को जो असब्रश करती है वербfundingर ON कि बादयस बिंदु पर से बड़े बड़े इस दो बोब पर इस बारिन इस दो घर दो assistance बढ़े व्रित कुमाल लिया है C1 और छोटी व्रित कुमाल लिया है C2 तो यहां पर AB बढ़े व्रित C1 की क्या है जीवा है और छोटे व्रित C2 को बिन्दू P क्या करती है अस्पर्श करती है तो सीद करदना है कि A P बराबर है B P पर अब लिखते हैं कि माला की O के ने वाले से दो गृत C1 तर C2 पीची गही है बड़े गृत C1 की जीवा A B छोटे गृत C2 को बिंद A पस पस कटी है तो सीद करदना है कि A P बराबर B P इसलिए चुकी A B C2 के B P पर, B C2 के बिंदू P पर असपर्ष करती है तो इस पराबर चया हो सकता है A B असपर्ष रिखा हो गही और O P बिरिखिया है और जाएं कि असपर्ष रिखा से असपर्ष बिंदू कीची करती है लंग होती है तो AB C2 के भीन्दू P पसपस करती है, इस प्रकार AB सबाट सरतां तता O P ब्रित की तिर्ज़या है इस प्रकार हमने सिपते हैं O P Lumb A B O P जो है A B पर क्या है? Lumb है क्यों कि अस्पर्स बिंगु से खीची गेती लिया पर क्या होती है? Lumb होती है तो ए O P Lumb क्या हो गया? A B चुकि A B बरीत C1 की जीवा है यानि A B बड़े बरीत C1 की क्या है? जीवा है और चुकि पहरे चीवा दे दिया O P Lumb क्या हो गया है? A B O P Lumb A B दे दिया है आता O P जीवा A B को O P जीवा A B को संदिभारिट कर गी क्यों? क्योंकि एक इनिया में केंज से जीवा पर डाला गयालम संदिभारिट करता है यानि केंज से जीवा पर एबी पर डाला गेला हम क्या करता है दो भावों बाढ़ता है या केंज से जीवा ओपी जो है व्रिफ जीवा ओपी पर आया हुआ है इसलिए क्या लगा एपी बराबर बीबी